नमस्कार, KNOCKINGNEWS डॉट कॉम में आपका स्वागत है। मैं हूं गिरिजेश वशिष्ठ। पिछले कम से कम एक साल से, बल्कि ज़्यादा समय से मैं आपको बार-बार बता रहा हूं कि किस तरह से सिस्टम और सरकार हमारे जीवन पे अपनी पकड़ को मजबूत कर रही है, किस तरह से आप एक भी चीज़ ऐसी ना बोल सकते हैं, ना कह सकते हैं, ना लिख सकते हैं जो सरकार को पसंद नहीं है। कोरोना वायरस के टाइम में हमने जम के इस तरह की सेंसरशिप देखी है और अब भारत की सरकार भी इस तरह का करने लगी है। अभी हाल में आपने देखा बहुत सारी वेबसाइट, बहुत सारे यूट्यूब वीडियोस हटा दिए गए, बहुत सारे चैनल ब्लॉक कर दिए गए और ये सब जिस ग्राउंड पे किया जा रहा है कि ये सामाजिक ताना-बाना ख़राब कर रहे हैं, वैसा काम उससे ज़्यादा घृणित तरीके से नेशनल मीडिया रोज़ कर रहा है। लेकिन बात सिर्फ मीडिया हाउसेस तक होती है तो आप प्रसन्न और शांत बैठे होते हैं। आपको लगता है जितना दिख रहा है उतना मैं देख लूँगा, नहीं दिखेगा कोई बात नहीं, लेकिन अब मुसीबत आपके सिर आ गई है। अब हालात ये हैं कि आप पकड़े जा सकते हैं, अब हालत ये है कि आप गिरफ्तार हो सकते हैं। क्या नया नियम आने वाला है इसके बारे में बताऊंगा। कहीं मत जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बातचीत करेंगे टेलीग्राम की भी। मैं अभी हाजिर हुआ। अभी आप क्या करते हैं, ओटीटी प्लेटफॉर्म पे अपने दोस्त की आईडी ले ली, अमेज़ॉन प्राइम की ले ली, सोनी की ले ली, जिसकी भी ले ली आपने, नेटफ्लिक्स की ले ली और पिक्चर का मज़ा ले रहे हैं या कंटेंट देख रहे हैं। आने वाले समय में यह अपराध होने वाला है और ये अपराध इसलिए नहीं होने वाला है कि आपने कुछ पैसे बचा लिए, बल्कि ये अपराध देश के लिए खतरा मान रही है सरकार इसको। जैसे जैसे 5जी आना आता जा रहा है, वैसे वैसे सरकार की सख्ती बढ़ती जा रही है। अब हालत ये है कि अगर आप दूसरे की आईडी से लेकर अगर सिम इस्तेमाल कर रहे हैं तो भी आप जेल जा सकते हैं। भाई आपका आधार कार्ड नहीं है, आप अपने दोस्त को कहा भाई ज़रा दे दे यार, मुझे एक सिम दिला दे। अब सरकार इस पे जेल की, एक साल जेल की सज़ा लेकर आ रही है और मोटा जुर्माना 50,000 रुपये जुर्माना आपके ऊपर लगा सकती है। इस एक साल की जेल और 50,000 जुर्माने की कैटेगरी में बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं। अब आप अगर टेलीग्राम भी अपने मोबाइल पर एक्टिवेट करेंगे तो आपको उसी सिम से एक्टिवेट करना पड़ेगा जो सिम आपने जाके दुकान पे अपने नाम से, अपने आधार कार्ड से ली है और आप खुद इस्तेमाल करना है।
किसी और का, रिंकू का, मिंकू का सिम लेके आप लगा लेते हैं, वो भी नहीं चलेगा। ये जो कानून आ रहा है। और ओटीटी प्लेटफॉर्म भी आप बगैर आईडी के इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे, यानी आपकी आईडी लगी होगी तभी आपको कनेक्शन मिलेगा, और अगर आपको कनेक्शन मिल गया ओटीटी का तो आप अपने दोस्त को पासवर्ड नहीं दे सकते हैं। रूल यही कह रहा है। इस रूल का कहना है कि सूचना प्रसारण मंत्रालय जो है उसका कहना है कि जो एक साल की सज़ा और 50,000 रुपये तक का जुर्माना हम लेके आ रहे हैं, इसका मकसद इस देश में सिक्योरिटी बढ़ाना है। अब भाई से सिक्योरिटी कैसे बढ़ेगी? तो सरकार का कहना यह है कि भाई आपने फेक सिम ले लिया और आपने आतंकवादी की तरह किसी को फ़ोन कर दिया, तो अब पता नहीं कितने आतंकवादी दूसरों के नाम पे फेक सिम लेके फ़ोन करते होंगे, और उसके बाद भी जब कोई आतंकवादी घटना करने जा रहा होगा तो फेक सिम ले भी लेगा, वो सोचेगा भी नहीं उस पर। और जिस आदमी के ऊपर ऑलरेडी आतंकवाद का मुकदमा होगा उसके ऊपर आप फेक सिम का एक मुकदमा लगा भी दोगे एक साथ, एक साल की सज़ा वाला, तो उस पर क्या फ़र्क पड़ेगा? जो आदमी सजाए मौत वाले गुनाह कर रहा है उसको एक फेक सिम लेने में क्या दिक्कत है, वो ले लेगा। फिर दिक्कत किसके लिए? दिक्कत मेरे और आपके लिए बनाई जा रही है, क्योंकि मैं और आप, होता क्या है कि जब भी सरकार आपके ऊपर शिकंजा कसती है तो उसमें वो एक लॉजिक लेती है कि ये लार्जर इंटरेस्ट में किया जा रहा है, जनहित में किया जा रहा है, देश हित में किया जा रहा है, और एक कहानी उसके साथ देश हित की जोड़ देती है, उसके बाद उसको आप रोक नहीं पाते हैं। जैसे कि आतंकवादी सिम का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि कोई मिसयूज़ कर सकता है। तो भाई मिसयूज़ आतंकवादी एक होगा, दो होंगे, पचास होंगे देश में। भाई साहब डेढ़ सौ करोड़ लोग थोड़ी उसके, इसका मतलब तो आप डेढ़ सौ करोड़ लोग, ये तो कोई बात नहीं हुई। मतलब कल के दिन आप ये कहोगे कि आप आतंकवादी हो सकते हैं इसलिए आप हर आदमी के घर में जाएंगे, हर आदमी की तलाशी लेंगे। भाई आपको कुछ तो डिस्क्रिमिनेशन रखना पड़ेगा ना आम आदमी के बीच में और एक आतंकवादी के बीच में। आप एक आतंक की घटना का बहाना लेकर सभी नागरिकों को किसी कानून के लपेटे में लाकर कैसे डाल सकते हैं? आतंकवादी को पता करने के 101 कम से कम और भी तरीके सरकार के पास होंगे। इसको आतंकवाद के नाम से क्यों जोड़ रहे हो? आपने आतंकवाद के नाम से जोड़ा, नोटबंदी कर दी, हम सबके नोट बंद कर दिए और बोल दिया आतंकवाद। कुछ कम हुआ क्या? ये सरकार का एक बढ़िया बहाना है कि लोगों के ऊपर जो भी करना हो आतंकवाद का नाम रख दो, राष्ट्रीय सुरक्षा का नाम कर दो। भाई एक आदमी के सिम की आईडी से दूसरा आदमी नेटफ्लिक्स पे मूवी देख रहा है, इसमें कौन सा नेशनल खतरा हो गया? और जिस आदमी से खतरा होगा उसको पकड़िए ना। लेकिन कुल मिला के ये शिकंजा आपके ऊपर कड़ा करने का तरीका है। तो आप समझिए इसके, इस कानून का जो बेसिक मकसद है ना सरकार का, वो ये है कि आपकी एक एक गतिविधि पे वो नज़र रख सके। व्हाट्सएप है, टेलीग्राम है, मान लीजिए आपने व्हाट्सएप पे एक कोई एंटी लॉकडाउन मैसेज डाल दिया, तो सरकार ये पता कर सके कि कौन-कौन आदमी लॉकडाउन के खिलाफ है। अगर मान लीजिए कोई और ऐसी चीज़ जो सरकार को पसंद नहीं आ रही है उसके खिलाफ आपने मैसेज किया, तो सरकार के पास एक लिस्ट बन जाएगी कौन-कौन लोग सरकार की उस नीति के खिलाफ हैं, कौन-कौन लोग सीएए के खिलाफ हैं। और ये काम सरकार के लिए इस नए नियम से बहुत आसान हो जाएगा। अब देखते हैं ये मुर्दा देश है, तालियां बजाता है या लोग विरोध करते हैं, लेकिन सरकार को कम से कम ये सोचना चाहिए कि सरकार में जो लोग हैं वो भी नागरिक हैं, कल के दिन वो फिर सड़क पे आएंगे, कल के दिन उन्हें भी आंदोलन करने होंगे, कल के दिन उन्हें भी नारे लगाने होंगे, उन्हें भी कुछ नीतियां सरकार की अच्छी नहीं लगेंगी, और फिर क्या होगा उनकी आज़ादी का अगर उस उनको सबसे रोक दिया गया। उम्मीद करता हूं आप कानून को समझ पा रहे होंगे। मैंने कानून जो आ रहा है उसका एक सही पर्सपेक्टिव आपको देने की कोशिश की है। कोई भी कानून देश के नागरिकों से ऊपर नहीं हो सकता, कोई भी सरकार देश के नागरिकों से बड़ी नहीं हो सकती। सरकार का हर कानून नागरिकों के लिए बनता है, हर का हर सरकार की हर गतिविधि नागरिकों के लिए होनी चाहिए, और अगर वो गतिविधि नागरिकों की स्वतंत्रता को प्रभावित करती है, कम करती है, तो वो नहीं होनी चाहिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार, जय हिंद।